बताया जोता है कि हम एक दिन में तक्रीबन साड़े छे हजार विचार सोचते हैं। ये विचार हमारे जीवन की धार्णा बनाने में योगदान देते हैं। हमारा दृष्टी कौन तै करते हैं। आपकी जिन्दगी में जो भी घट रहा है वो कहीं न कहीं पहले सिर्फ एक विचार था जिसने बाद में भाव और कर्म का रूप लिया। एक छोटी सी दरार में से बहते हलकी सी धारा से कब ये विचार बांध तोड़ने जैसी बाण में तबदील हो जाए ये कोई नहीं जानता। बहुत ताकत रखता है पहला विचार क्योंकि वहीं से इसकी लड़ी शुरू हो जाती है। इसे काबू में करने की जगा हम इसके काबू में हो जाते हैं। विचार हमारी जिन्दगी बना भी सकता है और बिगाड भी। जरूरत है तो सिर्फ ये जानने की कि विचार शक्ती का लाब कैसे उठाएं। हर बार की तरह किसी भी बुरी आदत को बदलने का सबसे बहतरीन तरीका है अवचेतन मन में इसे बदलने का। उसके लिए ध्यान सबसे अच्छा माध्यम है। आज के इस ध्यान को आप जीवन में हर दिन इस्तिमाल करकर विचारों पे नियंतरन कर सकते हैं। तो इस विधी को याद रखने की कोशिश करें। शिरू करते हैं। एक आराम दायक स्थिती में बेट चाएं, चाहे जमीन पर या कुर्सी पर। ध्यान रहे कि कमर हर वक्त सीधी रहे। अपने हाथों को ग्यान मुद्रा में रखेंगे, यानि पहली उंगली और अंगूठे को जोड़े रखेंगे। बाकी उंगलियां सीधी रहेंगी। आखें बंद कर लें। ध्यान के समय इसी मुद्रा में बेठें। एक लंबी गहरी सास भरें। और उसके साथ दोनों कंधों को उपर कानों की तरफ उठा लें। जितना उपर कर सकते हैं। फिर मुझ से सास छोड़ते हुए कंधों को नीचे ले आएं। और नीचे जमीन की तरफ गिरने दें। अगली लंबी गहरी सास भरें। और इस बार बिना ज्यादा हिले शरीर को पूरी तरह धीला छोड़ते जाएं। बाजूं की मासपेशियों के अंदर हो रही किसी भी कतिविधी को देखें। और सास छोड़ते हुए इन सब अंगों को धीला छोड़तें। शिथिल कर दें। जैसे ये जमीन की तरफ गिरे जा रहे हैं। एक और लंबी गहरी सास भरें। और इस बार अपने आखें, कान और चेहरे की मासपेशियों को महसूस करें। सास छोड़ते हुए इनको धीला छोड़ दें। जिससे की ये पूरी तरह खुल जाएं। आखों की पुतलियों को भौं की तरफ केंद्रित रखें। ठोड़ी जमीन के समानांतर हो। अब सास पर ध्यान दे। जानने की कोशिश करें। कि क्या मैं गहरी सास ले रहा हूं। या छिचली। शरीर की किस हिस्से तक ये सास जा रही है। इसे महसूस करने के बाद हम दस से लेकर एक तक की गिंती करेंगे। और हर गिंती पर हमें अपने शरीर को और धीला और शिठिल छोड़ते जाना है। दस एक गहरी सास लें। जो पूरे शरीर में हर कुने तक पहुँचे पैरों से लेकर सर तक 9. गुरुत्वा कर्शन को महसूस करें और देखें कि किस तरह आपके हाथ पैर आसानी से नीचे की तरफ ढलते जा रहे है 8. शरीर और शान्त हो रहा है ध्यान अपनी धड़कन पर ले जाए देखें कि मास पेशियां कोशिकाने कितनी शान्त हो गई है 7. द्यान दे किस तरह बेह रही हवा आपके शरीर को छू रही है किस तरह आपका शरीर जमीन को छू रहा है और स्थिर हो गया है 6. आपके आस पास हवा चल रही है पर आप अडिग होके एक ही स्थान पर सरलता से बैठे हुए है जैसे धर्ती के चक्र का आप पे कोई असर नहीं हो रहा 5. एक बार फिर अपनी सास पर ध्यान ले जाए देखें सास कितनी गहरी है कितनी लंबी है ये सास और शरीर में कहां कहां तक जाकर हर भाग को उजवल कर रही है चार शरीर अब और शान्त और स्थिर और शिथिल हो चुका है बाहर की सारी आवाजें आपको और गहरे ध्यान में ले जा रही है तीन बिलकुल शान्त होके अपने रक्त संचालन को महसूस करें शरीर में बहर ही उज़ा को महसूस करें माथे को और ढीला छोड़ दे, दो एक और बार अपनी सांस पर ध्यान दे देखें कि सांस बिना रुकावट, शीतलता से शरीर में बह रही है और जहां जहां सांस जा रही है, एक प्रकाश वहां भरे जा रहा है शरीर और ढीला, और शिथिल हो रहा है एक खबाप पूरी तरह से शान्थ हो गए है, सारी इंद्रियां शान्थ हो गई है इस धिर्ता को अच्छे से मन में उतार लें जिससे कि आप कभी भी इस थिती में दुबारा आना चाहे तो और सरलता से आ सकें अब ध्यान सांसों के बीच के विराम पर ले जाए एक सास कहां खत्म हो रही है और दूसरी कहां शुरू हो रही है इस पर ध्यान दे अब इस विराम की अवधी को गिनिये मन ही मन अगर आपके सास लेने और छोडने में दो गिन्ती का फर्क है तो हम हर सास के साथ इस विराम की अवधी को एक एक गिन्ती से पढ़ाते जाएंगे तो सास भरें और अब सास छोडने से पहले तीन गिन्ती तक रुकें एक और बार ये दोहराएं और दोहराते जाएं जब तक आपके लिए ये आसान रहे हमारे विचार हमारी सासों की गती से जुड़े रहते हैं जब हम क्रूधित या चिन्तित होते हैं तो सास भी तेज हो जाती है और जब हम शान्त होते हैं या सू रहे होते हैं तो हमारी सास भी लंबी गहरी हो जाती है हमें जादा से जादा समय इस तरह से सास लेनी है सास के साथ विचारों को नियंतृत करना अब आपके लिए मुम्किन है ध्यान दुबारा अपने शरीर की शांत स्थिती पढ़ ले जाएं अपने शरीर के हलके पन को महसूस करें और एक मन सी मुस्कान सदा चेहरे पर बनाए रखें आज से आप इस विराम के बारे में जाकरित रहेंगे फिर से ध्यान सासों के बीच ले जाएं ज्यादा से ज्यादा समय आप इस विराम को महसूस करने में बिताएं कुछ पल इसी स्थिती में बिताते हैं बिल्कुल शांती से इस विराम को हर सास के बीच महसूस करते जाएं अब अपनी दोनों हथेलियों को आपस मेरा गड़िये और उसे अपनी आखों पर रख दीजिए देरे से अपनी आखे खोलिये एक नए जागरुप जीवन में आपका स्वागत है धन्यवाद